हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं VINAYAK TINGLOO आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tinglu में। मेरी जो आज की वीडियो रहेगी वो रहेगी एनक्रिप्शन पे, मतलब कि अगर आपको कोई भी फाइल को अगर password देना है, एनक्रिप्ट करना है तो कैसे करेंगे। मैंने यहाँ पे फाइल Word का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि ये जो भी password हम जिसको भी अप्लाई करेंगे वो एम एस Excel की शीट भी हो सकती है, Word का डॉक्यूमेंट, powerpoint की प्रेजेंटेशन या जिसको स्लाइड कह सकते हैं आप, या अपने एस एस का डेटाबेस, कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए मैंने फाइल Word का यूज़ किया है। तो कैसे करेंगे, तो चलते हैं अपने टॉपिक पे, जिसके लिए सिंपली मैं यहाँ से एक एम एस Excel की शीट को ले लेता हूँ, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हमें क्यों password प्रोटेक्ट करना पड़ता है। ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने आपको प्रोटेक्ट शीट के बारे में बताया कि यहाँ पे ये प्रोटेक्ट शीट, इसके बारे में मैंने आपको बताया। अब मैं आपको कह रहा हूँ कि आप इसको इंक्रिप्ट कीजिए, इसको password लगा दीजिए कुछ अलग तरीके से, इस तरीके से नहीं। तो डिफरेंस क्या है दोनों में मैं आपको बताना चाहूँगा। जो password हम यहाँ से लगाते हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप उसको सिक्योर कर सकते हैं, आप उसको सेव कर सकते हैं सो that कि वो उसको कॉपी ना कर सके या वो उसको यूज़ कर सके। दो ही चीज़ें हो सकती है, या तो आप चाहते हैं वो कॉपी कर ले पर मेरा जो डेटा है वो अनचेंज रहे, अनचेंज रहे, उसमें वो कोई एडिटिंग ना कर सके, या तो इसलिए लगाया जाता है, या तो इसलिए लगाया जाता है कि वो मेरे डेटा का वर्कआउट जो भी मेरा है वो देख सके, उससे अपना फ़ायदा निकाल सके पर उसको ना छेड़ सके। यही दो रीज़न रहेंगे ना। तो password मैं आपको आज लगाने का तरीका बता रहा हूँ, वो इसलिए होता है कि वो आपकी शीट को देख ही ना सके कि इसके अंदर क्या डेटा है, कुछ है कि कुछ नहीं है। तो ये उस बेस पे लगाया जाता है। मतलब कि कोई डेटा ऐसा कॉन्फिडेंशियल होता है जो आपको एक, एक पर्सन से दूसरे इंडिविजुअल को, दूसरे पर्सन को देना होता है, और आप चाहते हैं कि इन बिटवीन जब तक वो उस तक ना पहुंचे कोई और उसको ना देख सके, या इवन आप चाहते हैं कि कोई भी ना देखे, सिर्फ मैं ही देखूं। और अब आपके पीसी पे, आपके लैपटॉप पे 100 लोग काम करते हैं, 10 लोग हाथ लगाते हैं, तो आप चाहते हैं कि मैं उसको password प्रोटेक्ट रखूं सो that कि मेरे सिवा या उस दूसरे शख्स के सिवा जिसके साथ आप वो शेयर करना चाहते हैं, हम दो के सिवा या मेरे सिवा उसको कोई देख ना सके। तो दिखाता हूँ वो कैसे password प्रोटेक्शन लगाई जाती है। तो सबसे पहले हम चलेंगे सिंपली अपने फाइल पे, जो आपको यहाँ फाइल का ऑप्शन दिख रहा है ना, जहाँ पे मेरा कर्सर मूव कर रहा है, आप यहाँ पे फाइल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है आपको इन्फो का, राइट। आप इस इन्फो पे जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है प्रोटेक्ट वर्कबुक, ओके। अब जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है इनक्रिप्ट विद password, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। प्रोटेक्ट करंट शीट जो है वो सेम वही चीज़ है जो मैं आपके साथ यहाँ शेयर कर चुका हूँ, ये प्रोटेक्ट शीट, ओके। तो हम बात कर रहे हैं अभी इनक्रिप्ट करने की, इंक्रिप्शन कैसे लगा सकते हैं, तो उसके लिए हम यहाँ क्लिक करेंगे। अब जैसे प्रोटेक्ट करंट शीट जो है ना, ये इसके ऊपर लिखा होगा इनक्रिप्ट विद password. जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपसे password पूछेगा, password दीजिए 1234, ओके कर दीजिए। फिर से बोलेगा 1234, ओके कर दीजिए। अब आपका जो password है वो लग चुका है। अब आप इसको जब बैक करेंगे, वन टाइम सेव करेंगे, इसको यहाँ पे हम कर देते हैं क्लोज। ओके, तो यहाँ से हम अपने इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको फाइल दिख जाएगी। या मैं उस लोकेशन पे चला जाता हूँ जहाँ पे ये फाइल है। जो लोकेशन मेरी फाइल्स की है वो डॉक्यूमेंट्स में है, तो हम डॉक्यूमेंट्स में जाएंगे। ये देखिए दो फाइल्स हैं, एक मैंने एम एस Word के लिए रखी है और एक Excel के लिए रखी है। मैं जब इसको ओपन करूँगा, आप देखिए ये बिल्कुल भी आपकी शीट को यहाँ शो नहीं कर रही है, ये password मांग रही है यहाँ पे, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। अब जब मैं password दूंगा जस्ट लाइक जो दिया था मैंने 1 2 3 एंड 4, ओके करूँगा तो मेरी शीट अब मेरे सामने ओपन होकर आ चुकी है। अगर आपको इंक्रिप्शन हटानी होगी तो फिर फाइल पे जाएंगे, इन्फो पे जाएंगे, ये प्रोटेक्शन है ना, आप यहाँ से इसको इनक्रिप्ट विद password पे देखिए ऑलरेडी एक आपको सिलेक्शन दिख रही है कि जैसे ये जितने भी हैं इन पे कोई सिलेक्शन नहीं है, पर इस लॉक एंड की पे आपको एक सिलेक्शन दिख रही होगी। आप इस पर क्लिक करेंगे, देखिए 1 2 3 4 का मेरा password है ना, रिमूव कर दीजिए, ओके कर दीजिए और बैक करके इसको सेव कर दीजिए। तो ये password इसका अब हट चुका है। ओपन करके देख ले, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये तो हो गई Excel की बात। अब एम एस Word में आप कैसे लगाएंगे, ऐसे तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं, पर मैंने दो शीट्स को अलग अलग इसलिए लिया, सॉरी दो फाइल्स को, दो फाइल्स को अलग इसलिए लिया हुआ है सो that कि मैं आपको दोनों तरीके सिखा सकूँ, दोनों तरीके आपके साथ शेयर कर सकूँ, इसलिए मैंने एम एस Word का भी एग्जाम्पल लिया है। इस पर क्लिक करेंगे, फाइल ओपन होकर आ गई, कुछ भी लिख देते हैं, ऐसे ही दे दिया मैंने कुछ, ओके कुछ भी दे दिया मैंने। इसको पहले सेव कर लेता हूँ। अब मैं फिर फाइल पे जाऊंगा, यहाँ पे आप जाओगे सेव एज पे। ओके, सेव एज का शॉर्टकट की क्या होता है, F10। उसके बाद ब्राउज पे आएंगे, ब्राउज पे लोकेशन पे जाएंगे जहाँ पे हम इसको सेव करना चाहते हैं। मेरी ऑलरेडी लोकेशन है, मैं फिर से डेस्कटॉप पे, डेस्कटॉप पे नहीं, मैं डॉक्यूमेंट्स में ही रहूँगा। इसका नाम दे देता हूँ कुछ, जस्ट लाइक ये 2 आ रहा है, ठीक है, न्यू माइक्रोसॉफ्ट Word डॉक्यूमेंट 2, ठीक है। पर आप इधर टूल्स पे आएंगे, आप टूल्स पे आपको एक ऑप्शन मिलता है नीचे जनरल का, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये क्या पूछता है, file encryption options for this document, password to open, file sharing option for this document, password to modify. Okay, तो मैं इधर password टू ओपन के लिए फिर से दे देता हूँ, जस्ट लाइक 0000, सिंपली कर देता हूँ ओके। ये फिर से रिपीट करना पड़ेगा, 0000, इसको मैं कर देता हूँ ओके, दैट्स इट. हमारी फाइल जो है वो सेव हो जाएगी जब मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब मैं इसको कर दूँ क्लोज़। अब मैं इसको जब क्लोज़ कर देता हूँ तो अब देखिए यहाँ पे न्यू माइक्रोसॉफ्ट Word डॉक्यूमेंट 2 आ चुका है। अब मैं जब इसको ओपन करूँगा तो ये मुझसे password मांग रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तब मैं इसको दूंगा 0000 और एंटर की को हिट करूँगा तो मेरा डॉक्यूमेंट मेरे सामने ओपन होकर आ चुका है। तो I hope आपको मेरी आज की बनाई हुई वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching the video.